लगादार खबरों के लिए बेल आइकन दबाईए हमारे साथ चुड़े रहने के लिए News29 इंडिया को सब्सक्राइब करें नमश्कार आप देख रहे हैं News29 इंडिया मैं सान्या जी आपके साथ आज सम्विधान दिवस के अपसर पर इंडौर के भिविनिस्तानों पर सम्विधान की शपत दिलाई गई इंडौर के कलेक्टर कार्याले और इंडौर रेल्वे स्टेशन पर भी हतिकारियों और कर्मिचारियों को शपत दिलाई गई Indoor Railway पी-A-RO ने बताया कि केवल Indoor Railway स्टेशन नहीं बलकि समस रेलवे स्टेशन पर ये दिवस मनाया जा रहा है साथ ही भारतीय रेलवे ने भारतीय समधान को विशेज दिवस के रूप में मनाने का निर्ने लिया है इस मौके पर पी आरो रेलवेज जितेंदर जयंत ने बताया कि हम ये दिवस पूरे साल भर तक मनाएंगे ये 26 नवंबर 2019 से लेकर 2020 नवंबर तक इसे लगातार मनाएंगे हमारा मकसद ये है कि सम्विधान की जानकारी सभी लोगों तक पहुंचे और सभी को अपने मानव अधिकार की जानकारी उपलब्ध हो इसके लिए पोस्टर वैनर और वीडियो के जरिए जानकारी जन जन तक पहुंचाएंगे विरे रिपोर्ट निउस 29 इंडिया अब निउस क्या है पता है दिखेगा आज सम्विधान दिवस है और भारती रिल्वे ने ये डिसाइट किया है कि हम इस सम्विधान दिवस को एक विसेस दिवस के रुप में मनाएंगे आज पूरे भारत वर्स में पूरे रिल्वे पे हम लोगों ने सभी स्टेशन्स पे आज ये सम्विधान की सपद ली है हमारे सभी अधिकारी और करमचारीयों के दोरह इसके साथ में ये जो अभियान है पूरे साल भर तक चलेगा और 26 नवंबर 2019 से 26 नवंबर 2020 तक इसको हम लोग करेंगे और इस पूरे वर्स में हम लोग सम्विधान के बारे में पूरी जागरुकता लोगों तक कहुंचाएंगे जो भी अधिकार हैं मानव अधिकार हैं उनको बताएंगे सभी को बताएंगे अपने पोस्टर, बैनर और वीडियो क्लिपिंग के द्वारा तो कुल मिला के आज सम्विधान दिवस पर हम लोगों ने सभी को सपत देलाई लगातार खबरों के लिए बने रहे न्यूस 29 इंडिया के साथ एक देश सारे प्रदेश प्रदेश